ये लेटर क्यों निकालना पड़ गया कि उपेंद्र कुशवाहा के कार्यक्रमों में जदयू कार्यकर्ता पहुंचे, कि दोनों लिखिए कि इस बार अलग नहीं होइएगा। तो जब Bihar में एक्सेप्टेबिलिटी नहीं रहेगी तब देश भर में कैसे बनिएगा। नीतीश कुमार को बीच से हटा देना, राजद वर्सेस भाजपा करना, कि अगर इन विधायकों को नहीं तोड़ रही है जदयू तो कुछ खेल जरूर है इसके पीछे। चिराग पासवान पर्दे के सामने भाजपा को मजबूत करने के लिए आए हैं।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar में भारतीय जनता पार्टी का ऑपरेशन लोटस कई बार फ्लॉप हो चुका है और एक बार फिर से इस ऑपरेशन लोटस को Bihar की धरातल पर उतारने का प्रयास किया जा रहा है। इस बार ऑपरेशन लोटस लगभग पूरी होने ही वाली थी कि नीतीश कुमार ने सरकार गिरा दी। नीतीश कुमार के पास कानोकान इनपुट और कानोकान खबर पहुंची थी। अब जो बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, Bihar की सियासत में RCP सिंह की जोरदार एंट्री होने वाली है और भारतीय जनता पार्टी के लिए काम करने का आरोप लगने के बाद अब ऑपरेशन लोटस में RCP सिंह को शामिल कर लिया गया है। डॉक्टर साहब विस्तार से बताएंगे। RCP सिंह तो पहले भी भारतीय जनता पार्टी के लिए काम कर रहे थे।
हाँ, पर्दे के पीछे कर रहे थे, अब तो खुल के करने के लिए उनको मौका मिल गया है। देखिए, विशेष बात यह है कि दिल्ली में जितने दिन वो रहे हैं उनकी मुलाकात कई शीर्ष नेताओं से हुई है। अमित शाह से मुलाकात की पुष्टि मैं कर सकता हूँ, बाकी नरेंद्र मोदी से उनकी, उनकी मुलाकात होने वाली थी उसको लेकर संशय है, क्योंकि समय तो उन्होंने लिया था लेकिन उस समय के दौरान ही वो आ गए वापस पटना। और मुझे लगता है शायद इसका सीधा लिंक जो है वो जुड़ा हुआ है नीतीश कुमार के दिल्ली आने से। नीतीश दिल्ली जब पहुँचे तो RCP सिंह ने अपने प्लान्स बदल दिए, लेकिन RCP सिंह को मंत्री भी बनाना है, राज्यसभा भी भेजना है, तो लायबिलिटी भाजपा के पास बहुत ज़्यादा है। तो भाजपा ने इसके बदले उन्हें, मैंने आपको कुछ दिन पहले ही बताया था कि टास्क दिया है। Bihar में उस टास्क को कंप्लीट करने के बाद RCP सिंह को रिवॉर्ड किया जाएगा। जो बातें चिराग पासवान से भाजपा की चल रही हैं उन्हीं टर्मों पर बात, अ, RCP से भी, से भी चल रही है और दोनों को साथ में मंत्रालय में इंक्लूड करने का नरेंद्र मोदी का प्लान है। इसका एक कारण है, देखिए, जहाँ, जहाँ चिराग पासवान के आने से वोट बैंक का इजाफा हो रहा है, वहीं RCP सिंह को साथ ले लेने से नीतीश कुमार का एक राजदार, नीतीश कुमार की पार्टी में हस्तक्षेप करने का एक मौका, और नीतीश कुमार की पार्टी में लगातार जो सेंधमारी है वो भाजपा की जारी रह सकती है। तो ये सब जब जोड़ घटाव आप एक जगह करते हैं तो आपको समझ में आता है कि भाजपा के पास इस वक्त, चूंकि भाजपा को झटका लगा है, नीतीश कुमार ने झटका दिया है और एक बड़ा वोट बैंक जो है वो शिफ्ट हो गया है अब महागठबंधन की तरफ, सारे दल एक तरफ हो गए हैं, तो उसको कंपनसेट भाजपा को करना है और वो ऐसे दिख नहीं रहा है होते हुए, तो भाजपा को पर्दे के पीछे खेल करना होगा। तो जहां चिराग पासवान पर्दे के सामने भाजपा को मजबूत करने के लिए आए हैं, वहीं RCP सिंह को भाजपा के पर्दे के पीछे कम मजबूत करने के लिए लाया गया है। अब वो करेंगे कैसे? देखिए, उसके लिए उनको टास्क दिया गया है। Bihar में मिशन लोटस जो भाजपा कंप्लीट करना चाहती है वो उसका दो तरीका हो सकता है, या तो 24 में दोनों चुनाव कराकर भाजपा एक साथ में, या सरकार को अस्थिर करा के, उपचुनाव करा के, मध्यावधि चुनाव करा के। दोनों स्थितियों में भाजपा तैयारी अपनी की हुई है, लेकिन एक और रास्ता है जो भाजपा इख्तियार करना चाहती है। वो रास्ता ये है कि वो मौजूदा सरकार के विधायकों को तोड़ ले अस्थिर कर दे सरकार को और उसके बाद अपने पाले में कर ले और सरकार का दावा ठोक दे।
चालीस से ज़्यादा विधायकों की संख्या मतलब जो सरकार बनाने के लिए होती है उससे है। चालीस विधायकों को तोड़ पाना मतलब नीतीश कुमार के सारे विधायकों को तोड़ पाना संभव है?
देखिए, ये चालीस एक एक पार्टी से नहीं तोड़ना है। आपको पता होना चाहिए कि कांग्रेस के विधायकों के बारे में लगातार ये खबर आ रही है कि वो थोड़ा हिल रहे हैं इधर उधर। उसको लेकर आपको याद होगा कि नीतीश कुमार इधर आ गए, वरना उनको उधर बुला लिया गया होता। मैंने आपको कहा भी था कि पिछले साल कि अगर इन विधायकों को नहीं तोड़ रही है जदयू तो कुछ खेल जरूर है इसके पीछे। हो सकता है कि भाजपा के खिलाफ इन विधायकों को इस्तेमाल किया जाए आगे चल के। और देखिए आज ये समझ में आ गया, आज नीतीश कुमार को इस गठबंधन में आना था, वो एक साल से लगातार काफ़ी परेशान थे उस गठबंधन में, तो उन्होंने उस विधायकों को डायरेक्ट तोड़ तोड़ा नहीं और अब उसको उपयोग कर रहे हैं भाजपा के खिलाफ एक और पार्टी के तौर पर। तो ऐसे में भाजपा के लिए भी इन रणनीतियों पर काम करना उचित होगा। कैसे? देखिए, भाजपा सीधे तौर पर कांग्रेस में सेंधमारी कर सकती है, चाहे तो कर सकती है, मैंने कर, कर करेगी ही। उसके अलावा जदयू में सेंधमारी करने के लिए उनके पास सीधे तौर पर RCP सिंह हैं। RCP सिंह के माध्यम से थोड़े थोड़े करके कार्यकर्ताओं को वो लगातार तोड़ रही है। और आगे अगर कोई भी बड़ा, मतलब मान लीजिए कि नाराज़ लोग तो सब तरफ रहते हैं, आपने देखा कि अगले दिन ही बीमा भारती नाराज़ हो गई थी, और उन चीज़ों को जब ध्यान से आप देखते हैं तो आपको रियलाइज़ होता है कि जदयू में असंतुष्ट लोगों की संख्या ज़्यादा है।
जी जी। विधायकों को इधर उधर करके जदयू के अंदर असंतोष भी फैलाया जा सकता है, जो वजह हो सकती
इस, इसी, इसी बार देखिए कई लोगों को उम्मीद थी कि तेजस्वी साहब जाएंगे तो मेरा नंबर लगेगा, कहा हुआ सेम उन्होंने रिपीट कर दिया मंत्रालय, कई लोग बैठल के बैठले रह गए। तो ऐसा नहीं ना होगा, नीतीश कुमार के, नीतीश कुमार अपनी इच्छा शक्ति जो उनकी जो है कमजोर मजबूत, उसके चलते वो बदल जाते हैं इधर उधर, तो बाकी कार्यकर्ता विधायक को सबको बदलना पड़ता है ना। तो नीतीश के लिए बार बार जो कुर्बानी दे रहे हैं उनको नीतीश क्या रिवॉर्ड कर रहे हैं, ये भी देखना होगा। और RCP सिंह को जो टास्क दिया है भाजपा ने, वो ये दिया है कि पूरे Bihar घूम के, जब नीतीश दिल्ली घूम रहे हैं तो Bihar घूम घूम कर नीतीश कुमार को कमजोर किया जाए। और ये बात चूंकि जदयू भी जान गई है कि टास्क RCP को क्या मिला है, इसलिए RCP सिंह ने उनके, ये जदयू ने RCP सिंह के खिलाफ उपेंद्र कुशवाहा को उतार दिया फील्ड में।
उतार दिया
आपने देखा कि एक लेटर जारी करके कहा गया है कि उपेंद्र कुशवाहा के कार्यक्रमों में कार्यकर्ताओं को सम्मिलित होना पड़ेगा।
शामिल
और अब देखिएगा कि एक साथ कार्यक्रम क्लास कराया जाएगा। जो अगला लिस्ट हमारे पास आया है RCP सिंह का, ये, ये अंदरूनी खबर है, ये जो लिस्ट है ये साबित कर रहा है कि RCP सिंह इस बार आए हैं तो क्या टास्क लेके आए हैं, समझिएगा।
जी। जी।
RCP सिंह 11 तारीख से लगातार शाहाबाद का परिभ्रमण करेंगे।
जी।
इस दौरान कहाँ पहुंच रहे हैं वो? इस दौरान जिन क्षेत्रों को छू रहे हैं, यहाँ मुस्तफ़ापुर जो अपने गांव है वहाँ से निकलेंगे तो फतुहा होते हुए वो कोइलवर पहुँचेंगे, भोजपुर जाएंगे, सकरडी चौक होते हुए कायमनगर और धनुपुरा सारी जगहों पर पहुंच रहे हैं।
जी। जी।
उसके अलावा आप देखेंगे आरा, फिर जो धोबी घाट है वहाँ पहुँचेंगे, फिर रामनगर, गड़हनी, मतलब ये पूरा जो पीरो क्षेत्र है, बबुआ कैमूर, विक्रमगंज, नोखा, कझाव, बड्डी और बहुत सारे जगह हैं, चेनारी है, नरहट्टा है, ये सारे जगह कौन से क्षेत्र हैं?
जी। जी, भभुआ कैमूर।
बाबा से कभी बैठ के पूछिएगा इत्मीनान से तो बाबा बताएंगे आपको। कोचस, दिनारा, ये सब कहाँ का क्षेत्र है?
शाहबाद के क्षेत्र।
ये टोटल शाहबाद का क्षेत्र है। और इस क्षेत्र में जी
एक एक और सवाल इसमें, शाहाबाद में खुद जदयू के प्रवक्ता ने कबूला कि शाहाबाद में भाजपा ने हमें कमज़ोर किया, भाजपा शाहाबाद में मजबूत है और जदयू काफ़ी कमज़ोर हुई है।
जी
शाहाबाद में लवकुश समीकरण यानी कुशवाहा और कोयरी की जनसंख्या भी काफ़ी ज़्यादा है।
शाहाबाद में जी, यही है असली मंत्र। इस बार टास्क क्या दिया गया है आपको समझ में आ गया होगा, अब जिसको समझ में नहीं आएगा मैं समझा देता हूँ। कुर्मी कोयरी वोट बैंक को काट कर नीतीश से अलग करना है। RCP सिंह को ये टास्क दिया गया है कि अपनी जात का वोट लेकर आइए, अलग कीजिए नीतीश कुमार से। चूंकि नीतीश कुमार का ध्यान अब Bihar पे है भी नहीं, उनका ध्यान उधर है, तो जो खड़ाऊ रख के Bihar चलाना चाहते हैं नीतीश कुमार, उसको नेगेट कीजिए।
जी।
और आप उपेंद्र कुशवाहा, आप खुद सोचिए कि ये लेटर क्यों निकालना पड़ गया कि उपेंद्र कुशवाहा के कार्यक्रमों में जदयू कार्यकर्ता पहुंचे।
रालोसपा वाले कार्यकर्ता पहुंचते होंगे, पुराने उनके पार्टी में जो रहे हैं, जदयू के लोग नहीं पहुंच रहे होंगे।
इस पार्टी में कल भी ये चर्चा किसी से मेरी हो रही तो मैंने स्पष्ट कह दिया था कि आप बीसों नेताओं को लाइन में खड़ा कर दीजिए नीतीश के बाद, लेकिन इस पार्टी को नीतीश के बाद चलाने वाला केवल एक ही है, उपेंद्र कुशवाहा।
जी।
ये बात नीतीश भी जानते हैं, ये बात वशिष्ठ नारायण भी जानते हैं, और वशिष्ठ नारायण जानते थे तभी उन्होंने उपेंद्र कुशवाहा को इस तरफ ले आने के लिए जो करना पड़ा किया। कागज पर तक नीतीश कुमार से और आरसी और उपेंद्र कुशवाहा से लिखवाया था कि दोनों लिखिए कि इस बार अलग नहीं होइएगा, और उसके बाद वशिष्ठ नारायण ने दोनों को एक कागज पर एक एकजुट किया था। तो ये बात वशिष्ठ नारायण जानते हैं कि समाज को एकजुट करना, ये बेटी रोटी का रिश्ता बनाना, ये लवकुश कुर्मी कोयरी में बहुत जरूरी है। और यही वोट बैंक देश में जाके आपका पटेल समाज में बदलता है, और इसी वोट बैंक पर नीतीश कुमार कूद रहे हैं कि हम प्रधानमंत्री बन जाएंगे। तो जब Bihar में एक्सेप्टेबिलिटी नहीं रहेगी तब देश भर में कैसे बनिएगा? इसीलिए नीतीश जो देश में करना चाह रहे हैं उसको Bihar में ही कमजोर करने की तैयारी भाजपा ने कर दी है, और उसका हिस्सा RCP सिंह होंगे। एक और बात आपने कही कि इस क्षेत्र में भाजपा मजबूत है, जदयू कमजोर है।
जी।
इस क्षेत्र में भाजपा और राजद दोनों मजबूत है, और आपको याद होगा जदयू है ही नहीं।
जदयू नगण्य है,
मैं आपको एक और बात बता रहा हूं कि याद कीजिए जब मैंने आपको कहा था कि भाजपा का सबसे बड़ा इस वक्त अगर कोई एम है तो वो ये है कि नीतीश कुमार को बीच से हटा देना, लड़ाई राजद वर्सेस राजद वर्सेस भाजपा करना, और राजद वर्सेस भाजपा जब होगा तभी भाजपा Bihar में तभी स्ट्रगल क्या करेगी, वो आ पाएगी।
सामने सामने स्ट्रगल करेगी।
आज तक भाजपा को ये हमेशा दंश रहा कि नीतीश वो जो फेस वैल्यू वाला वोट, महिलाओं का वोट, वो सवर्णों का वोट जो अब तक तोड़ लेते थे, इससे भाजपा को नुकसान होता था। लेकिन अब वो करिश्मा नीतीश का नहीं रहा। नीतीश भी जानते हैं कि अब उनको तीसों विधायक आएंगे अगले, अगली बार, ये गारंटी नहीं है, और इसीलिए वो लालू शरण में गए हैं। जाते समय लालू को प्रणाम करना, आते समय लालू को प्रणाम करना, उसी लालू को जिस लालू को बार बार भ्रष्टाचारी वो बोल रहे थे। जंगल राज की बात किसने कही थी? देखिए कल बड़ा विडंबना लगता है, Nitish ji short term memory loss के इनको है बीमारी भी। कल इन्होंने क्या कहा कि Bihar में जंगल राज नहीं है, जनता राज है। और यही व्यक्ति चुनाव में मंचों पर मैं मौजूद था, मेरे पास वीडियो है वहाँ का, मैं मंच के सामने खड़ा था और नीतीश कुमार ने देख कर कहा था तुम अपने उम्र वालों देखो एक बार, पूछ लेना अपने बाप से, माँ से पूछ लेना जंगल राज कैसा था, हमको मत दो वोट, लेकिन जंगल राज को नहीं देना है, उसको नहीं लाने देना है। बहुत मेहनत लगा है, बहुत मेहनत लगा ना, कल सारा मेहनत क्या हो गया? नीतीश कुमार ने ऐसा जंगल राज समाप्त कर दिया कि अब तेजस्वी आए कोई आए, अब जंगल राज नहीं आ सकता है, जनता राज हो जाएगी।
जनता राज्य।
तो मैं, हालांकि मेरा मकसद ये नहीं है कि किसी को मैं किसी की राजनीति पर आरोप लगाऊं, लेकिन ये साबित करना जरूरी था कि उस क्षेत्र में जो वोट बैंक है राजद और भाजपा का, उसको आपस में भिड़ाकर भाजपा को फायदा है। नीतीश कुमार को इस समीकरण से हटाने पे शुद्ध मुनाफा भाजपा के वोट बैंक में इजाफा का है। और नीतीश अगर दिल्ली चले जाते हैं तो लड़ाई अगर सीधी कही जाए तो राजद और भाजपा में हो जाए तो भाजपा के लिए फ़ायदेमंद है और ये तेजस्वी के लिए भी फ़ायदेमंद है। तेजस्वी भी फिर अपना वोट पोलराइज कर पाएंगे और भाजपा तो कर ही लेगी।
जी। तो तेजस्वी यादव को लेकर नीतीश कुमार ने जो फैसला लिया या नीतीश को लेकर तेजस्वी ने जो फैसला लिया, उन सभी फैसलों से इतर भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार के वोट बैंक में बड़ी सेंधमारी का प्रयास किया है और ये प्रयास प्रयास RCP सिंह की मदद से होगा। आने वाले दिनों में शाहाबाद के क्षेत्र में RCP सिंह का दौरा होगा और Bihar में अलग-अलग क्षेत्रों में उनका दौरा प्रस्तावित है। लेकिन इस बार जब दिल्ली से काफ़ी लंबे समय बाद वो लौट रहे हैं तो कोई नए प्लान के साथ लौट रहे होंगे और ये पाला, ये प्लान शायद ऑपरेशन लोटस हो या भारतीय जनता पार्टी के साथ आने वाले दिनों में राजनीति करने की रणनीति पर कोई ना कोई फैसला हुआ हो।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।